इस क्वेश्चन में हमसे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम के बारे में पूछा गया है, जो कि ईवीएम एक जो है जो पहले ballot box यूज होते थे उसके जगह पे जो है ईवीएम मशीन्स लाई गई। और इस क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया है कि ईवीएम मशीन जो लेकर आई गई इसके क्या एडवांटेजेस हैं भाई। तो इसमें तीन स्टेटमेंट हमें दिए गए थे। पहला कहता है कि जो इनवैलिड वोट्स पड़ते थे उसको एलिमिनेट कर दिया। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि जो काउंटिंग वोट की होती थी वो तेजी से होने लगी। और तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि जो प्रिंटिंग कॉस्ट था पेपर का वो रिड्यूस हो गया, क्योंकि one sheet of ballot paper पे ही हम जो है सारी जो है पोलिंग करा लेते हैं यहाँ पे। तो जो प्रिंटिंग कॉस्ट थी पेपर की, पेपर जो है कम छपने लगे, जो उसमें यूज होते हैं वो कम यूज हुए। तो इस तरह से तीन स्टेटमेंट हमसे हमें जो है दिया गया है। तो ये इसका आंसर जो है हम देखें तो तीनों सही है, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी को कम कर देता है कि इनवैलिड वोट्स जो है ये न पड़, नहीं पड़ते हैं, सिर्फ यहाँ एक बटन दबाना होता है और आप जो है अपना वोट डाल आते हैं। दूसरा स्टेटमेंट है कि ये काउंटिंग की प्रोसेस को भी फास्ट कर देता है और बहुत ज़्यादा पेपर जो है बचा भी लेता है। ट्रीज जो है, लार्ज नंबर ऑफ ट्रीज से जो हम ये पेड़ से जो है ये पेपर्स बनाते हैं उसको बचाते हैं, तो इको फ्रेंडली है ये प्रोसेस। और कॉस्ट ऑफ प्रिंटिंग जो है कम होती है, तो जिससे जो है हमारे पेपर्स बचते हैं। तो ये तीनों स्टेटमेंट जो है हमारे सही होंगे। ईवीएम के प्रोस्पेक्टिव से जो क्वेश्चन हमारे लिए जो है ballot box से कंपेयर किया था उसके क्या एडवांटेजेस थे उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था, तो ये तीनों स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही होंगे, इसका ध्यान रखिएगा।